कोरोन वाइरस से पूरी दुनिया में अब तक 1.5 लाख से जादा लोग शिकार हो चुके हैं भारत में भी इसके रोगियों के संख्या बढ़कर 126 हो चुकी है पूरी दुनिया में 7000 से जादा लोगों को मौत की नीन सुलाने वाला कोरोन वाइरस जादा उम्र के लोगों को जल्द ही अपना शिकार बना रहा है Health Experts ने दावा किया है कि जिन लोगों का Immunity System कमजोर है वो कोरोना वाइरस की चपेट में जल्द ही आ रहे हैं कोरोना वाइरस के चलते अब तक जिन लोगों की मोध हुई उनमें भी कमजोर Immunity System की समश्याद देखने को मिली थी इनसान के खराब Immunity System के लिए उसकी डाइट भी जुमेदार हो सकती है आई आपको बताते हैं किस तरह का खाना इनसान का Immune System खराब कर सकता है Fast Food जाद तर Fast Food बनाने में शुगर का इस्तमाल होता है और इसमें फाइबर की मात्रा कम पाए जाती है Fast Food शरीर का Immune System धीरे धीरे खराब करता है कैफीन कुछ लोग कोफी पीने के काफी शोकीन होते हैं शायद वो लोग इस बात से अंजान है कि कौफी में पाए जाने वाला कैफीन Immunity को प्रभावित करता है इसलिए कौफी पीने पर कंट्रोल होना बहुत सरूरी है सील बंध आचार खाने के साथ कई लोग आचार लेना नहीं भूलते हैं लेकिन शायद आपको मालूम नहीं है कि अचार में कई तरह के अलग-अलग flavors के अलावा भारी मात्रा में sodium पाया जाता है जो dehydration और kidney के समश्याओं को दावत दे सकता है अगर आप खाना बनाने में बार-बार एक ही तेल का इस्तमार करते हैं तो ये आपकी सेहत के लिए खतरनाक हो सकता है इस तरह का तेल आपके immune system को खराब करता है सोडा सोडा इंसान के immune system को कमजोर करने के लिए जम्मेदार हो सकता है सोडा में शुगर की मातरा काफे ज्यादा होती है जो insulin में शुगर लेवल भी बढ़ाती है आज कल बाहजारों में सील बंद फल और सूप मिल रहे हैं इस तरह का खाना आपके शरीर को पोशक तत्व देने के बजाए immune system को कमजोर करने का काम करता है इसलिए सील बंद खाना एकदम बंद कर दे इसके अलावा processed meat भी आपके immunity system को खराब करने के लिए जिम्मेदार हो सकता है बासी खाना भी आपकी diet से दूर ही रखना समझदारी होगी कई घंटों का बासी खाना आपकी सेहत पर पुरा असर डालता है खाना बनाने में आप जस पानी का इस्तवाल कर गही है उसका ध्यान रखना भी बहुत ज़रूरी है गंदे पानी में बना खाना आपके immune system को खराब कर सकता है अगर आपकोई रिपोर्ट पसंद आई तो से लाइक को शेयर करें साथ ही अपने views हमें comment करके ज़रूर बताएं